नमस्कार दोस्तों, यदि आप भी एक AePS संचालक हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा काम की साबित हो सकती है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mantra L one L zero device के विषय में। साथ ही साथ सभी टाइप के डिवाइस में आने वाले एक विशेष टाइप के प्रॉब्लम को लेकर के। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि Mantra Softech कंपनी की तरफ से एल वन डिवाइस को लेकर के मेरे पास एक ईमेल आया हुआ है। सबसे पहले हम उसके विषय में बात करते हैं। उसके बाद दोस्तों जो ये त्रुटि दिखाई दे रही है आप सभी लोगों को बैलेंस को विड्रा करते समय, या हम कहें कि हम डिवाइस का जब यूज कर रहे हैं किसी भी पर्पज के लिए, तो हमें ये त्रुटि दिखाई दे रही है, यानी कि दो सौ ग्यारह Aadhar Response Not Found या किसी किसी के Aadhar Response Not Found लिख करके आ रहा है। इसका भी निदान हम जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि Mantra Softech कंपनी की तरफ से जो ईमेल आया हुआ है वो क्या है, किस पर्पज के लिए ये ईमेल आया है, इसे आप लोग अच्छी तरह से समझ लीजिए। आप यहाँ स्क्रीन पे देखिए, मंत्रा एमएफएस 110 डिवाइस का निलंबन हटा लिया गया है। आपके दर्शकों के लिए महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों ये Mantra Softech private limited company की तरफ से ईमेल आया हुआ है, ठीक है। बहुत सारा क्लेरिफिकेशन यहाँ पे किया गया है, ये आपका एल वन डिवाइस को लेकर के है। देखिए कहा गया है कि प्रिय Jointech वन, Mantra Softech और हमारे प्रोडक्ट को कवर करने के लिए हम आपका आभार व्यक्त करते हैं। हमारे प्रोडक्ट अपडेट की जानकारी आपके दर्शकों तक पहुंचाने में आपका सहयोग हमारे लिए बहुत सराहनीय है। आगे कहा गया है कि हम आपके साथ एक जरूरी जानकारी साझा करना चाहते हैं। यूआईडीएआई ने हाल ही में मंत्रा एमएफएस 110 डिवाइस का निलंबन हटा लिया है। आपको पता है दोस्तों कि मंत्रा एल वन डिवाइस कुछ समय के लिए निलंबित कर दी गई थी, लेकिन अब यूआईडीएआई ने वेरिफिकेशन के पश्चात इसे फिर से ऑपरेट करने का परमिशन दे दिया है, ठीक है। आगे कहा गया है कृपया साथ में दिया गया यूआईडीएआई का नोटिस देखें। नोटिस मैं आपको अभी दिखाऊंगा। सबसे पहले आप यहां समझिए, हम आपसे निवेदन करते हैं कि इस जानकारी को अपने दर्शकों के साथ साझा करें ताकि उनको सूचित कर सकें कि एमएफएस 110 डिवाइस सुचारू रूप से काम करती रहेगी। सबसे पहले आप लोगों का जो डाउट है ये क्लियर कर दूं दोस्तों कि मंत्रा एल वन डिवाइस बहुत सारे लोगों ने परचेज किया है, बहुत सारे लोग परचेज करना चाहते हैं, लेकिन डर रहे हैं कि कहीं ये डिवाइस बंद ना हो जाए। तो आपको बता दूं, कुछ समय के लिए यह निलंबन किया गया था, लेकिन अब हटा लिया गया है। यानी कि डिवाइस आपकी जो इसमें गड़बड़ियां थी उसके सॉफ्टवेयर में उसे इम्प्लीमेंट कर लिया गया है। अब किसी टाइप का इसमें कोई तकनीकी प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए अब आप लोग डिवाइस परचेज भी कर सकते हैं। यदि आपके पास है तो उसे आप यूज भी कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, आगे देखिए, यदि आपके दर्शकों को किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़े तो वो सीधे हमारे सपोर्ट टीम, ठीक है ना, यहां पे दिया गया है email ID Mantra Softech private limited company का, ठीक है ना, कहा गया है कि इस पर संपर्क कर सकते हैं। हम आपकी मदद करने और एक सहज अनुभव देने के लिए प्रतिबद्ध हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दूं, यदि आप किसी भी टाइप की समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो जो मैंने यहाँ पे ईमेल है इसको यहाँ पर भी मैं दर्शा दिया हूं, साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूं। अगर आपको किसी टाइप का कोई दिक्कत होती है तो आप Mantra Softech कंपनी के साथ डायरेक्ट ईमेल पे चैट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, आपको निश्चित ही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे एक बात दिखा दूं, आप यहाँ पे देख लीजिए, नोटिस भी यहाँ पे जारी कर दिया गया है। जो यूआईडीएआई की तरफ से नोटिस दिया गया है उसी नोटिस को यहाँ पर इन्होंने संलग्न कर दिया है। मैं आपको इसको डाउनलोड करके यहाँ पे दिखा दे रहा हूं। इसे दोस्तों मैंने इसके पहले भी आपको दिखाया हुआ था, ये मैं डाल दूंगा अपने Telegram चैनल पे, वहां से भी आप लोग जाकर के इसको स्वच्छ डाउनलोड करके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे जो दूसरा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं हमारे AePS संचालक भाई। दोस्तों देखिए, जो यहाँ पे प्रॉब्लम आपको दिखाई दे रही है 211 Aadhar Response Not Found का डिवाइस यूज करते टाइम, ठीक है, ये मैंने बातचीत किया, मेरे पास कुछ लोगों ने कमेंट किया था, हालांकि कमेंट तो लगभग पचासों आए हैं इस त्रुटि को लेकर के, Aadhar Response Not Found को लेकर के पचासों कमेंट आए हुए हैं। उनमें से कुछ कमेंट का मैंने जवाब दिया था। मैंने कहा कि मैं Mantra Softech कंपनी से बातचीत करके बताता हूं आपको। तो मैंने बातचीत किया Mantra Softech कंपनी से, वहां से मुझे जो जवाब मिला वो मैं आपको बता दूं। जवाब दोस्तों वहां से ये आया कि सबसे पहली बात तो ये है कि हमारी तरफ से, यानी कंपनी की तरफ से या डिवाइस की तरफ से कोई सा भी प्रॉब्लम ऐसा नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो लोग अभी तक आरडी सर्विस को अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल नहीं किए हुए हैं उनमें ये त्रुटि आ सकती है, क्योंकि आरडी सर्विस का नया वर्जन एल वन डिवाइस के साथ लॉन्च कर दिया गया है। यदि आप एल वन डिवाइस यूज कर रहे हैं तो ऐसे में आपको नया सॉफ्टवेयर आरडी सर्विस का इंस्टॉल कर लेना चाहिए। अगर आप अपडेट करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। आपके लिए सबसे अच्छा है कि आप उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, फिर से आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए इससे, ये मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि ये Mantra Softech कंपनी का जवाब है। दूसरा चीज दोस्तों यहाँ पे ये है कि अगर आप सोच रहे हैं कि ये प्रॉब्लम केवल मंत्रा एल वन डिवाइस के साथ फेस की जा रही है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मंत्रा एल वन, एल जीरो या कोई सा भी डिवाइस है, ठीक है ना, तो कभी भी किसी भी डिवाइस के साथ में तीन चार दिन से ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। हम लोगों ने काफी ज्यादा इस पर रिसर्च किया, काफी डिवाइसों का ट्रायल हमने किया, किसी भी डिवाइस में इस टाइप का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला है। तो संभवतः यही है दोस्तों कि कुछ कुछ डिवाइसों के साथ में ये प्रॉब्लम फेस करने के लिए आपको दिखाई दे रहा है। और ये किसी भी कंपनी का, मतलब चाहे आप किसी भी कंपनी का डिवाइस यूज कर रहे हैं तो डिवाइस का कोई इसमें रोल नहीं है, कोई त्रुटि डिवाइस का नहीं है। यहाँ पे साफ-साफ एक बात लिखा हुआ है कि Aadhar Response Not Found, ठीक है। इससे एक चीज क्लियर हो जाता है कि ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों ये आधार के सर्वर का है, ठीक है। आधार का सर्वर आपके डिवाइस के ऑपरेट होते टाइम पे यदि मेंटेन नहीं है तो इसी टाइम ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जा रही है, ठीक है। अगर आप अपने डिवाइस को बिल्कुल भी नहीं यूज कर पा रहे हैं तो उसके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि आपको अपने आरडी सर्विस को अपडेट कर लेना चाहिए, ठीक है, आपकी डिवाइस लगभग चलने लगेगी। दूसरी चीज यहाँ पे यह है कि आधार का सर्वर दोस्तों तीन चार दिन से गड़बड़ी पे लगा हुआ है। संभावना यही है कि कल, आज या कल में यह संभवतः ठीक हो जाएगा, आपको इस टाइप के किसी भी प्रॉब्लम से गुजरना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यही कुछ विशेष मतलब नोटिफिकेशन था मंत्रा की तरफ से जो मैंने आपको प्रोवाइड किया। दूसरी चीज ये है कि इस त्रुटि को लेकर के पचासों कमेंट आए हुए थे, सो इस कमेंट को लेकर के मैंने डिस्कस किया मंत्रा कंपनी के पास पर्सनली, ठीक है। दूसरी चीज ये है दोस्तों कि मैंने यहाँ पे स्टारटेक कंपनी के साथ भी बातचीत किया, क्योंकि आपको पता है कि स्टारटेक कंपनी ने मुझे यहाँ पे, अ, एल वन डिवाइस जो स्टारटेक की है वो गिफ्ट भी दिया है, तो उनसे अच्छी खासी बात हो जाती है, तो उनसे मैंने यहाँ पे डिस्कस किया, तो उनकी तरफ से भी जवाब है कि ऐसा कोई इशू कंपनी की तरफ से नहीं है, ठीक है। ये केवल सर्वर यूआईडीआई का प्रॉब्लम है, संभवतः ये ठीक हो जाएगा। या तो आपका आरडी सर्विस ओल्ड वर्जन है उसे आप अपडेट कर लीजिए या अनइंस्टॉल करके फिर से आप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक हो जाएगा, ठीक है। ये आपका ये आवश्यक नहीं है कि एल वन डिवाइस के साथ ये प्रॉब्लम हो रही है, एल जीरो डिवाइस के साथ भी ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। ठीक है, तो यूआईडीएआई का प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है। संभवतः जो मैंने आपको सॉल्यूशन बताया आप उसको यूज कर लीजिए, ठीक हो जाएगा, नहीं तो अपने आप ही लगभग ये आपका एक दो दिन में ठीक हो जाएगा और आप लोग सही तरीके से काम कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि ये दोनों टाइप के अपडेट से आप अच्छी तरह से वाकिफ हो गए होंगे। आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो संभवतः अब ठीक हो जाएगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर अवश्य कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।